तो चलिए शुरुआत करते हैं Sweet Combat Part 3 की। सुन हाओ Fang Yu से पूछता है क्या तुम मेरे साथ डांस करोगी, तो फिर वो मना कर देती है। शाओमी सुन हाओ की तरफ देख रही होती है, तो फिर सुन हाओ Ming Tian से बोलता है कि मैं वॉशरूम जा रहा हूँ, तुम भी मेरे साथ चलो, और वो उसे अपने साथ ले आता है। शाओमी मन में बोल रही होती है कि मैं Fang Yu को डांस नहीं करने दूंगी Ming Tian के साथ। Fang Yu कॉल पिक करने के लिए बाहर जाती है, तो फिर उसके पीछे शाओमी जाती है। फिर शाओमी सुन हाओ को कॉल करती है और उससे बोल रही होती है कि तुम कहाँ पर हो, तो फिर वो बताता है कि मैं लड़कियों के साथ फ़ोटो खिंचवा रहा हूँ। फिर वो उससे बोलती है कि तुम Ming Tian को यहाँ पर लेकर आओ। फिर Ming Tian Fang Yu को देखती है, तो फिर वहाँ पर Fang Yu नहीं होती है। इधर सुन हाओ Ming Tian को ढूंढ रहा होता है। Ming Tian एक जगह पर खड़ा होता है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर Fang Yu आती है, तो फिर Ming Tian Fang Yu को देखकर बोलता है कि तुम बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही हो। Fang Yu बोलती है कि तुम भी उतने बुरे नहीं लग रहे हो, तुम भी थोड़े हैंडसम लग रहे हो। Fang Yu बोलती है कि तुम्हें देखकर लगता है कि तुम्हें डांस आता होगा, तो फिर Ming Tian बोलता है कि मुझे डांस नहीं आता है। Ming Tian Fang Yu से बोलता है क्या तुम मुझे डांस सिखाओगी, तो फिर वो हाँ बोल देती है। फिर वो दोनों डांस करने लग जाते हैं। डांस करने के बाद Ming Tian बोलता है कि मुझे याद है मैंने पहली बार तुम्हें यहाँ पर देखा था। Fang Yu बोलती है कि तुम्हें अभी भी याद है। शाओमी सुन हाओ पे गुस्सा हो रही होती है, तो फिर सुन हाओ उससे माफ़ी मांग रहा होता है। शाओमी बोलती है कि तुम्हारी वजह से मैं Ming Tian के साथ डांस नहीं कर पाई। थोड़ी देर बाद सुन हाओ Ming Tian का मास्क पहन के आता है और वो शाओमी के साथ डांस करता है। Fang Yu Ming Tian को अपने घर पर ले जाती है और वो उसे अपने भाई से मिलाती है और कहती है कि अब से तुम इसके साथ प्रैक्टिस करना। फिर Fang Yu का जो भाई होता है वो Ming Tian से फाइट स्टार्ट करता है। जब वो दोनों लड़ रहे होते हैं तो फिर Fang Yu का भाई बहुत ही अच्छा लड़ रहा होता है। Ming Tian किसी तरीके से Fang Yu के भाई को किक मार देता है, तो फिर वो उसे उठाता है और उससे बोलता है कि मैं तुम्हारे स्किल के बराबर नहीं हूँ। Fang Yu का भाई बोलता है Ming Tian से कि तुम लकी थे, इस वजह से तुम मुझसे जीत गए, बट मैं तुम्हें अपनी सिस्टर नहीं दूंगा। थोड़ी देर बाद Fang Yu Ming Tian से बात कर रही होती है, तो फिर वो बोल रही होती है कि तुम मेरे भाई की बात पर ध्यान मत देना। Fang Yu बोलती है कि मेरा भाई एडल्ट के साथ काम करता है, इस वजह से वो अपने आप को भी एडल्ट समझता है। Ming Tian बोलता है कि तुम्हारा भाई बहुत ही छोटी उम्र में कंपनी को मैनेज कर रहा है, इससे पता चलता है कि वो कितना मेच्योर है। Fang Yu बोलती है कि ये मेरे भाई की बदौलत है कि मैं Zheng Ze University में आ पाई। Fang Yu ने डिसाइड किया था कि वो फाइटर बनना चाहती है, तो फिर उसके ग्रैंडपा मना कर रहे थे, पर तभी वहाँ पर उसका छोटा भाई था और वो ग्रैंडपा से बोलता है कि मैं कंपनी को ज्वाइन करना चाहता हूँ और मैं कंपनी को मैनेज करूँगा। थोड़ी देर बाद वो दोनों चुप हो जाते हैं, तो फिर Fang Yu मन में बोल रही होती है कि अभी तक कन्वर्सेशन बहुत ही अच्छी चल रही थी, अब मुझे नहीं पता कि आगे क्या बोलना है। Ming Tian मन में बोल रहा होता है कि मुझे कुछ बोलना होगा, वो साइलेंस से बेटर होगा। Ming Tian Fang Yu से बोलता है कि मुझे वर्क के लिए जाना है। फिर Fang Yu बोलती है कि मैं तुम्हें वहाँ तक छोड़ देती हूँ, तो फिर वो उसे छोड़ने के लिए जा रही होती है। Ming Tian जब अपने कार स्टैंड पहुँचता है तो फिर देखता है कि वहाँ पर शाओमी है और वो उसकी जगह काम कर रही है। फिर काम के बाद Ming Tian के साथ शाओमी उसके घर पर जाती है, तो फिर Ming Tian किचन में काम कर रहा होता है, शाओमी वहाँ पर आती है और उसकी हेल्प करने लग जाती है। Ming Tian मन में बोल रही होती है कि हम दोनों न्यूली वेड कपल की तरह लग रहे हैं। फिर शाओमी इमेजिन करने लग जाती है कि Ming Tian उसकी हेल्प कर रहा है वेजिटेबल काटने में और फिर वो उसे किस कर रही है। शाओमी को कुकिंग अच्छे से आती है, तो फिर Ming Tian बोलता है कि तुम कुकिंग में अच्छी हो। फिर शाओमी बोलती है कि मैं एक वाइफ बनना चाहती हूँ। फिर वो सारे बैठकर खाना खा रहे होते हैं। फिर वहाँ पर Fang Yu आती है और वो कुछ खाना लेकर आती है। फिर Fang Yu देखती है कि शाओमी Ming Tian को खाना खिला रही है अपने हाथों से।
Fang Yu वहाँ से चली जाती है और वो अपने घर पर होती है और अपना सारा गुस्सा खाने पर उतार रही होती है। दिन से सारे स्टूडेंट कंपटीशन की तैयारी करने लग जाते हैं। फिर सारे स्टूडेंट का बॉडी चेकअप किया जा रहा होता है कंपटीशन से पहले, ताकि देखा जाए कि वो कंपटीशन के लिए फिट हैं या फिर नहीं। चेकअप हुआ होता है बॉडी का, उसका रिजल्ट आ जाता है। तो फिर Fang Yu उस रिजल्ट को देख रही होती है और उसमें टॉप पर Ming Tian होता है और सेकंड पे Fang Yu. फिर वहाँ पर यी चैन आता है लियोगान के साथ। तो फिर वो बोल रहा होता है कि ये कैसे पॉसिबल होता है। लियोगान बोलता है कि Ming Tian की फिजिकल फिटनेस अच्छी है। तो फिर यी चैन बोलता है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। Fang Yu उससे बोलती है कि तुम ऐसा सोच सकते हो, पर यह बात मत भूलना कि उसे एस लेवल के स्टूडेंट ट्रेन कर रहे हैं। Fang Yu वहाँ से चली जाती है। तो फिर लियोगान यी चैन से बोलता है चलो हम खुद ही देख लेते हैं। दोनों देखने जाते हैं और Ming Tian ट्रेनिंग कर रहा होता है। तो फिर लियोगान बोलता है कि इतने कम टाइम में Ming Tian ने अपने स्किल को बढ़ा लिया है, उसके पास अच्छे कोच हैं, बट Ming Tian में एक नेचुरल टैलेंट है। फिर वो दोनों वहाँ से चले जाते हैं। तो फिर यी चेन ट्रेनिंग कर रहा होता है। फिर शाओमी लियोगान से पूछ रही होती है कि ये प्रैक्टिस क्यों कर रहा है। लियोगान बोलता है कि तुम उसे भूल जाओ और तुम अपनी ट्रेनिंग पे ध्यान दो। Fang Yu घर पर होती है तो फिर उसके ग्रैंडपा उसे बुलाते हैं और बोलते हैं कि तुम्हें कंपनी में जाना होगा एक प्रोजेक्ट के लिए। तो फिर Fang Yu मान जाती है। लियोगान चेंग यान के फादर के क्लब में प्रैक्टिस कर रहा होता है। तो फिर वहाँ पर चेंग यान आती है और उससे बोलती है कि मेरी वजह से तुम्हारा झगड़ा हो गया शाओ फेंग से। लियोगान बोलता है इतनी बड़ी बात नहीं है। तो फिर चेंग यान बोलती है कि ये अच्छा आइडिया नहीं है कि तुम यहाँ पर आकर प्रैक्टिस करो। लियोगान मान जाता है और वो बोलता है कि मैं कंपटीशन के बाद यहाँ पर प्रैक्टिस करना स्टार्ट करूँगा। लियोगान बाहर चला जाता है। फिर वहाँ पर उसे शाओ फेंग मिलती है और वो उसे बोल रही होती है कि आपको हमारी यूनिवर्सिटी और उनकी यूनिवर्सिटी में किसी एक को चूज़ करना होगा। लियोगान बोलता है कि मैं चूज़ नहीं करना चाहता हूँ। तो फिर शाओ फेंग बोलती है कि अगर आपको मेरे और चेंग यान में किसी को चूज़ करना हो तो फिर आप किसे करोगे? लियोगान बोलता है कि तुम मेरी एक बहुत ही अच्छी फ्रेंड हो। तो फिर शाओ फेंग बोलती है क्या तुम मेरी फीलिंग को समझते नहीं हो? लियोगान बोलता है कि कोई और है जिसे मैं पसंद करता हूँ। शाओमी बोलती है क्या वो चेंगनान है? तो फिर वो कुछ भी नहीं बोलता। फिर शाओमी बोलती है कि भले ही तुमने मुझे आज रिजेक्ट कर दिया पर मैं गिव अप नहीं करूँगी। चेंग यान अपने फादर के साथ प्रैक्टिस कर रही होती है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर Fang Yu आती है। Fang Yu चेंग यान से बोलती है कि मैं कुछ दिनों तक स्कूल नहीं आ पाऊंगी और मैं चाहती हूँ कि तुम ये बुक्स लाइब्रेरी में वापस कर दो। Fang Yu ने बुक्स को रैप कर रखा होता है। तो फिर वो उससे पूछती है कि तुमने इन्हें रैप क्यों कर रखा है ऐसे? चेंग यान बोलती है कि इसमें कोई सीक्रेट है जो कि तुम दूसरों को नहीं बताना चाहती। बॉक्स में वही बुक्स थी जो कि Fang Yu लाइब्रेरी में से ले गई थी। Fang Yu बोलती है कि मैंने इसे रैप इसलिए किया है क्योंकि मुझे लग रहा था कि तुम इसे खो दोगी। चेंग यान बोलती है कि ये बुक वो लौटा देगी और वो बोल रही होती है कि मैं शाओमी को दूर रखूंगी Ming Tian से। दिन डायरेक्टर Ming Tian और सुन हाओ को उनका वॉशरूम और लॉकर दिखा रहा होता है। फिर Ming Tian कहीं जा रहा होता है तो फिर शाओमी Ming Tian का पीछा कर रही होती है और जो चेंग यान होती है वो उन दोनों का पीछा कर रही होती है। शाओमी Ming Tian के पास जाती है और उससे बोलती है कि मैं तुम्हारे घर पर चलूँगी। तो फिर वो मना कर रहा होता है। फिर शाओमी बोलती है कि मैंने प्रॉमिस किया था तुम्हारे भाई बहन से कि अगर वो एग्जाम में हंड्रेड स्कोर करेंगे तो फिर मैं उनके लिए खाना बनाऊंगी। फिर वहाँ पर चेंग यानान आती है और बोलती है कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी।
शाओमी मना कर रही होती है। तो फिर चेंग यानान Ming Tian से पूछती है क्या मैं तुम्हारे घर पर आ सकती हूँ? तो फिर वो हाँ बोलता है। वो दोनों लड़ने लग जाती हैं। तभी अचानक से Ming Tian वहाँ से भाग जाता है। फिर वो दोनों Ming Tian का पीछा कर रही होती हैं। फिर वो दोनों Ming Tian के साथ उसके घर पर जाती है और शाओमी उन सबके लिए खाना बनाती है। वो सारे खाना खा रहे होते हैं। तो फिर चेंग यानान खाना नहीं खा रही होती। शाओमी उससे बोलती है कि तुम भी खाना खा लो। जब वो खाती है तो फिर वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। शाओमी मन में बोल रही होती है कि मैंने Ming Tian के सिबलिंग का खाने की वजह से दिल जीत लिया है, बस Ming Tian रह गया है। शाओमी सबके साथ एक पिक लेती है और वो पिक Fang Yu को सेंड करती है। तो फिर Fang Yu जब उसे देख रही होती है तो फिर उसे गुस्सा आ रहा होता है। शाओमी ने एक वॉइस मैसेज भेजा होता है और वो होता है कि मैंने ये स्पेशली Ming Tian के लिए बनाया है। शाओमी और पिक्स भेजती है और उस पर लिखती है कि हम जल्द ही दोनों कपल बनने वाले हैं। Fang Yu Xiaomi को ब्लॉक कर देती है। देर बाद चेंग यानन Fang Yu को वॉइस मैसेज सेंड करती है और वो होता है कि मेरा दिल अभी तुम्हारे साथ है, बट मैं क्या करूँ, शाओमी बहुत ही अच्छा खाना बनाती है। Fang Yu अपने घर पर होती है और वहाँ पर वो ऑनलाइन क्लासेस ले रही होती है कुकिंग की। Fang Yu खाना बनाती है और वो अपने भाई को खिला रही होती है। तो फिर उसका भाई दिल रखने के लिए उसका खाना खा लेता है। यू ने वो खाना ऑफिस के स्टाफ मेंबर्स के लिए भेजा होता है। तो फिर अपने भाई से पूछ रही होती है, जितने भी ऑफिस स्टाफ मेंबर्स होते हैं वो सारे बीमार हो जाते हैं। Fang Yu का भाई बोल रहा होता है कि जो तुमने चिकन बनाया था वो ढंग से पका नहीं है। तभी Fang Yu कॉल कट कर देती है। Fang Yu का भाई बोलता है कि वो अभी तक बिल्कुल ठीक थी, बट अभी उसे कैसे कुकिंग में इंटरेस्ट आ गया। Ming Tian प्रैक्टिस करने के बाद बहुत ज़्यादा थक जाता है तो फिर वो अपने काम के लिए जा रहा होता है। शाओमी डोर को लॉक कर देती है और बोलती है कि तुम एक दिन के लिए रेस्ट करो। तो फिर वो बोलता है कि मैं रेस्ट नहीं कर सकता, मैंने मैनेजर से प्रॉमिस किया है कि मैं एक भी दिन की लीव नहीं लूँगा। चेंग यान भी बोलती है Ming Tian से तुम्हें एक दिन का रेस्ट लेना चाहिए। फिर शाओमी बोलती है कि मैं तुम्हारी जगह चले जाऊँगी काम पे। Ming Tian मान जाता है और शाओमी उसकी जगह जाती है उस आइसक्रीम शॉप में और वहाँ पर वो रैबिट बन रही होती है। शाओमी बाहर जाती है तो फिर वहाँ पर Fang Yu आती है और वो उस रैबिट से बात कर रही होती है। Fang Yu उस रैबिट से पूछ रही होती है क्या सारे लड़कों को वही लड़कियाँ पसंद है जो कि खाना बना सकती हैं? तो रैबिट हाँ करता है। तो फिर वो पूछती है क्या सारे लड़कों को वही लड़कियाँ पसंद है जो कि स्वीट और क्यूट एक्ट कर सकती हैं? फिर रैबिट हाँ करता है। तो फिर Fang Yu बोलती है मेरे जैसा क्या जो क्यूट एक्ट नहीं कर सकती है। शाओमी हेड का कवर हटाती है तो फिर Fang Yu उसे देखकर चौंक जाती है और वो बोलती है कि तुम यहाँ पर कैसे? शाओमी बोलती है तुम्हें क्या लगा Ming Tian होगा, सही रहा कि मैंने उसे अपनी जगह रिप्लेस कर ली, नहीं तो तुम आज दिल जीत लेती Ming Tian का। Fang Yu बोलती है क्या Ming Tian ये रैबिट बनता था? तो फिर शाओमी बोलती है तुम्हें नहीं पता था कि Ming Tian यहीं पर जॉब करता है। Fang Yu वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर बाद चेंग यान सुनाओ के पास बैठी होती है और उसे बता रही होती है कि उसे नहीं पता था कि जो रैबिट है वो Ming Tian था। शाओमी बोलती है कि मैं आज काफ़ी लकी थी कि मैंने उसकी जगह रिप्लेस करी, नहीं तो अगर ऐसे चलता रहता तो फिर दोनों साथ घूमने लग जाते और वो एक कपल बन जाते। हाँ बोलता है कि आपने Ming Tian को नहीं बताया कि Fang Yu उससे बात करती है। शाओमी मना करती है। तो फिर सुनाओ बोलता है कि आपने बिल्कुल सही करा, नहीं तो उन दोनों का रिलेशन और भी अच्छा हो जाता। फिर दोनों प्रॉमिस करते हैं दूसरे से कि हम किसी को भी नहीं बताएंगे ये बात। Ming Tian के सिबलिंग घर पर होते हैं तो फिर उनके हाथ में एक नोटबुक होती है और उन्होंने दो पेज खोल रखे होते हैं। एक पेज पे Fang Yu का नाम होता है और एक पेज पे शाओमी का। दोनों पेजों पे उन्होंने स्माइली स्टिकर लगा रखे होते हैं और सबसे ज़्यादा स्माइली स्टिकर होते हैं शाओमी के पेज पर। Ming Tian का भाई बोल रहा होता है कि तुमने ज़्यादा पॉइंट दिए शाओमी को, तो फिर उसकी बहन बोलती है कि वो कुकिंग में बहुत ही अच्छी है। Fang Yu Cheng यान से मिलने के लिए जाती है सुबह एक बजे।
Fang Yu चेंगयान को रैबिट के बारे में बताती है। तो फिर चेंगयान उसे बोल रही होती है कि तुम बहुत ज़्यादा स्टूपिड हो। चेंगयान बोलती है कि तुम ये बात सोचो कि उसे ये बात बहुत पहले से पता थी। चेंगयान बोलती है कि Ming Tian को ये नहीं पता कि तुम जानती हो कि वो रैबिट Ming Tian है। मैं ऐसा प्रिटेंड करना होगा कि तुम ये बातें नहीं जानती हो। तो फिर Fang Yu बोलती है कि मेरे से नहीं हो पाएगा। तो फिर चेंगयान बोलती है कि तुम ट्रेनिंग के टाइम पे उसके साथ बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो जाओ। शाओमी अपने घर पर होती है और वो फेस पर मास्क लगा रही होती है। Ming Tian अपने घर पर उठ जाता है और वो बोलता है कि मैं कैसे उठ गया और मुझे अचानक से ठंड क्यों लग रही है। Fang Yu चेंगयान से बोल रही होती है क्या शाओमी Ming Tian को बता देगी? तो फिर वो बोलती है ये कह नहीं सकते हैं, वो उसके ऊपर है। चेंगयान देखती है कि Fang Yu के हाथ पे कट है तो फिर वो उससे पूछती है कैसे लगा। फिर वो बताती है कि रात को मुझे भूख लगी थी, इस वजह से मैं अपने लिए खाना बना रही थी, तब ये कट मुझे लग गया। चेंगयान बोल रही होती है कि तुम झूठ बोल रही हो और उससे बार बार पूछ रही होती है। तो फिर Fang Yu बोलती है कि मैं अपने आप को प्रूव करना चाहती हूँ कि मैं भी कुकिंग कर सकती हूँ। चेंगयान बोलती है कि तुम ये सब Ming Tian के लिए कर रही हो ना। Fang Yu कुछ नहीं बोलती। तो फिर वो चेंगयान से पूछती है कि शाओमी की कुकिंग इतनी अच्छी है। चेंगयान हाँ बोलती है। अगले दिन Fang Yu एक जगह पर खड़ी होती है और बोल रही होती है कि ऐसा नहीं है कि मैं एडमिट नहीं करना चाहती कि मैं Ming Tian को पसंद करती हूँ, पर वो मुझे पसंद नहीं करता है। यहाँ से शाओमी गुजर रही होती है और वो Ming Tian के पास जाती है और उससे कुछ बात कर रही होती है। तो फिर Fang Yu उन दोनों को छुपकर देख रही होती है। फिर Ming Tian जब जा रहा होता है तो फिर शाओमी चिल्लाकर बोलती है कि ये बात किसी को मत बताना, ये एक सीक्रेट है। Fang Yu को लग रहा होता है कि शाओमी ने बता दिया कि वो जानती है कि वो रैबिट Ming Tian है। फिर Fang Yu Ming Tian के पास जाती है और उससे पूछ रही होती है कि शाओमी ने तुम्हें क्या बताया है। Ming Tian मना कर रहा होता है। तो फिर Fang Yu बोलती है कि तुम उसकी बातों को बिलीव मत करना। Ming Tian बोलता है कि मैं स्नीकर्स के बारे में खुद सोच लूँगा। तो फिर वो थोड़ी सरप्राइज हो जाती है। फिर Ming Tian बोलता है कि आप सबके साथ मिलकर पैसे इकट्ठे कर रही हो ताकि आप मेरे बर्थडे पे स्नीकर्स गिफ्ट कर सको। फिर Ming Tian वहाँ चला जाता है। तो फिर Fang Yu और चेंगयान बॉक्सिंग क्लब में होते हैं। वहाँ पर सुन हाओ और शाओमी भी होते हैं। तो फिर वो दोनों शाओमी को घूर कर देख रहे होते हैं। फिर वहाँ पर Ming Tian आता है। तो फिर सारे इकट्ठे होते हैं। फिर चेंगयान Ming Tian से बोलती है कि तुम काउंटिंग करो और हम सब वार्म अप करेंगे। वार्म अप करते टाइम वो सारे एक दूसरे को घूर रहे होते हैं। तो फिर Ming Tian पूछता है क्या कुछ हुआ है आज? Ming Tian बोल रहा होता है क्या ये मेरे से रिलेटेड है? तो फिर चारों खड़े होते हैं और बोलते हैं इससे तुम्हारा कोई लेना देना नहीं है। फिर Ming Tian Fang Yu से फाइट कर रहा होता है एक प्रैक्टिस मैच के तौर पर। Fang Yu को याद आता है कि उसे स्ट्रिक्ट बिहेव करना है। तो फिर जब वो उससे लड़ रही होती है वो उससे बुरी तरह पीट रही होती है। फिर Ming Tian ट्रेनिंग के बाद अपनी जॉब पर जा रहा होता है। फिर उसके बाद सुन हाओ आता है और उससे बोलता है कि मुझे तुम्हारे वर्क में इंटरेस्ट है, मैं वहाँ पर जाता हूँ तुम्हारी जगह। Ming Tian मान जाता है। तो फिर सुन हाओ उस आइसक्रीम शॉप पर जाता है और उस जगह रैबिट बना होता है और वो सोच रहा होता है कि यहाँ पर Fang Yu आएगी। थोड़ी देर बाद वहाँ पर शाओमी आती है। तो फिर उस रैबिट को Ming Tian समझ रही होती है और वो उसे बोल रही होती है कि मैं तुम्हें पसंद करती हूँ। सुन हाओ मन में बोल रहा होता है कि अगर इसको पता चल गया कि मैं Ming Tian नहीं हूँ तो फिर ये मुझे मार देगी। तो फिर वो शाओमी से दूर जाने की कोशिश कर रहा होता है पर शाओमी उसे पकड़ लेती है। फिर सुन हाओ अपना हेड कवर हटाता है और उसे बताता है कि मैं Ming Tian नहीं हूँ।
सुन हाओ बोलता है कि मैं यहाँ पर शिफ्ट कवर कर रहा हूँ Ming Tian की। तो फिर शाओमी को गुस्सा आ रहा होता है, तभी वहाँ से वो भाग जाता है और शाओमी उसका पीछा कर रही होती है। अगले दिन वो सारे क्लब में पहुँचते हैं तो फिर चेंगयान पूछ रही होती है कि सुनहाओ कहाँ पर है। तो फिर वो बताता है मैंने उसे कॉल किया था और वो बीमार है। सुनहाओ की बॉडी पे कई सारे निशान होते हैं और उसे बहुत पेन हो रहा होता है। Fang Yu एक जगह पर होती है और वो प्रैक्टिस कर रही होती है कि वो कैसे अपनी फीलिंग कन्फेस करेगी Ming Tian को। Ming Tian प्रैक्टिस कर रहा होता है तो फिर चेंग यान उससे बोलती है कि यी चेंग भी तुम्हारे ग्रुप में है। चेंग यान बोलती है कि बुरी खबर है, लियो गुआन भी तुम्हारे ग्रुप में है। चेंग यान बोलती है कि तुम्हें प्रिपेयर्ड होना होगा उस मैच के लिए। तो फिर Ming Tian उससे पूछता है मैंने सुना है कि प्रिलिमिनरी सिलेक्शन एक ही दिन में हो जाती है, इतने सारे कॉम्पिटिटर्स हैं और एक दिन में वो कैसे पता लगा लेते हैं कि कौन विनर है। टॉमी बोलती है कि आधे कॉम्पिटिटर फॉरफीट हो जाते हैं। टॉमी बताती है कि बैटल में किसी एक के स्किल बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, अगर दूसरा लड़ना नहीं चाहता है तो फिर वो गिव अप कर सकता है, उसे ही फॉरफीट कहते हैं। Ming Tian बोलता है जितने ज़्यादा तुम स्ट्रॉन्गर होगे उतने ही तुम्हें ज़्यादा फॉरफीट फेस करने पड़ेंगे। चेंग यान बताती है कि बहुत सारे रूल चेंज हुए हैं, इस वजह से जो ग्रेड एस के कॉम्पिटिटर्स होते हैं उन्हें इन कॉम्पिटिशन में पार्ट लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। चेंग यान बोलती है कि तुम इसके बारे में Fang Yu से पूछो। फिर Ming Tian Fang Yu के पास जाता है, उससे पूछ रहा होता है कि आप कैसे प्रिपेयर होते हो बैटल के लिए। फिर वो बताती है Fang Yu अपने घर पर होती है और वो कुकिंग की प्रैक्टिस कर रही होती है, पर वो ढंग से नहीं कर पा रही होती। वहाँ पर उसका ब्रदर होता है और वो समझाता है कि तुम्हें सिर्फ एक ही चीज़ पर फोकस रखना चाहिए, तभी तुम कुकिंग सीख पाओगी। फिर Fang Yu सुना को फ़ोन करती है और उससे बोलती है क्या तुम मुझे खाना बनाना सिखा सकते हो। फिर Fang Yu उसकी शॉप पर जाती है और वहाँ पर वो खाना बनाना सीख रही होती है। अगले दिन Fang Yu Ming Tian के साथ प्रैक्टिस कर रही होती है। प्रैक्टिस के बाद Ming Tian Fang Yu से कहता है कि चलो हम कैफेटेरिया में चलते हैं, वहाँ पर लंच करते हैं। तो फिर Fang Yu मना कर देती है और वो बोल देती है मुझे घर जाना है। अगले दिन शाओमी चेंग यान और सुनाओ से बात कर रही होती है और वो बोल रही होती है कि Fang Yu बहुत ही जल्दी स्कूल से चली जाती है। चेंग यान कहती है इस बारे में मुझे कुछ भी नहीं पता है। कुछ दिनों तक Fang Yu उसकी शॉप में जाती है और वो वहाँ पर कुकिंग करना सीख जाती है। फिर Fang Yu चाउमीन बनाती है और वो चेंग यान के पास ले जाती है ताकि उसे टेस्ट करके बताए। जब वो टेस्ट करती है तो फिर वो चाउमीन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। चेंग यान बोलती है मुझे पता है तुम ये चाउमीन Ming Tian के लिए बनाना चाहती हो। तो फिर वो बोलती है मैं अपनी फीलिंग एक्सप्रेस करना चाहती हूँ। Fang Yu कहती है कि अगर वो मुझे पसंद नहीं करता होगा तो फिर वो नूडल्स के ज़रिए मुझे रिजेक्ट कर सकता है। अगले दिन सुन हाओ एक जगह बैठा होता है और हंस रहा होता है। तभी वहाँ पर Ming Tian आता है और वो उसे पूछ रहा होता है कि तुम किस बात पर हंस रहे हो। तो फिर उसे कुछ भी नहीं बताता। फिर Ming Tian उसे जा रहा होता है और वो उसे रोकता है और उससे बोलता है कि तुम मुझसे पूछो क्या मेरे कुछ सीक्रेट्स हैं। फिर Ming Tian पूछता है तो फिर सुन हाओ बताता है कि मेरी थोड़ी प्रोग्रेस हो रही है Fang Yu के साथ। सुन हाओ बोलता है कि हम दोनों एक कपल की तरह हैं, वो मुझसे हर रात को मिलने के लिए आती है जब हमारा फूड स्टॉल बंद होने वाला होता है। Fang Yu चाउमीन बनाना सीख रही है। फिर वहाँ पर Fang Yu आती है और वो सुन हाओ को अपने साथ ले आती है। तो फिर Ming Tian उन दोनों को देख रहा होता है और थोड़ा उदास हो रहा होता है। Ming Tian प्रैक्टिस कर रहा होता है। फिर वहाँ पर चेंग यान आती है और वो उसे बोलती है तुम मेरे साथ चलो। चेंग यान उसे ले जाती है और बताती है कि यहाँ पर फ्री लंच मिल रहा है। Fang Yu ने सुन हाओ के साथ एक स्टॉल लगाया होता है, वहाँ पर वो सबको फ्री में चाउमीन दे रही होती है। चेंग यानान Ming Tian के साथ लाइन में खड़ी होती है तो फिर वो बोलती है Fang Yu ये किसी स्पेशल पर्सन के लिए कर रही है। फिर Ming Tian Fang Yu और सुन हाओ की तरफ देखता है और दोनों बहुत ही खुश होते हैं।
फिर Ming Tian वहाँ से जा रहा होता है तो फिर चेंग यान उसे रोक लेती है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर शाओमी आती है और वो बोलती है कि मैंने ये लंच बनाया Ming Tian के लिए। तो फिर चेंग यान उसे लड़ रही होती है और वो लंच छीनने की कोशिश कर रही होती है। तो फिर Ming Tian वो लंच लेता है और बोलता है कि मैं ये लंच खाऊंगा और वहाँ से चला जाता है। शाओमी और Ming Tian एक जगह बैठे होते हैं और Ming Tian लंच कर रहा होता है। फिर वहाँ पर Fang Yu आती है और उन दोनों को देख रही होती है। Ming Tian के मुंह के पास एक राइस का पीस लगा हुआ होता है तो फिर शाओमी की तरफ बढ़ती है और वो उस पीस को खा लेती है। एक तरीके से वो उसे किस कर लेती है। Fang Yu ये सब देख लेती है और वो गुस्से में वहाँ से चली जाती है। Ming Tian कार स्टेशन में होता है और वो बोल रहा होता है कि मुझे शाओमी के साथ कुछ चीज़ें क्लैरिफाई करनी होंगी। शाओमी एक रेस्टोरेंट में होती है और वो बहुत ज़्यादा खुश होती है तो फिर वहाँ पर वो सुनाओ को इनवाइट करती है और वो उसे खाना खिला रही होती है। Fang Yu चेंग यान के फादर के क्लब में होती है और वहाँ पर वो कई घंटों से प्रैक्टिस कर रही होती है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर चेंग यान के फादर आते हैं और वो उन सब के लिए स्नैक्स लाते हैं तो फिर वो सारे बैठ के खा रहे होते हैं। फिर वहाँ पर चेंग यान के फादर बोलते हैं कि तुम्हें बुरा लग रहा है क्योंकि मैं उसे डेथ स्ट्राइक सिखा रहा हूँ। Fang Yu जब उस स्ट्राइक के बारे में सुनती है तो फिर उसे अपने अंकल की फ़ाइट याद आ रही होती है। Fang Yu पूछती है क्या ये वही स्ट्राइक है जो कि आज से कई साल पहले एक आदमी ने यूज़ करी थी फाइट में? फिर उसके फादर हाँ बोलते हैं तो फिर Fang Yu वहाँ से जा रही होती है। फिर चेंग यान उसे रोकती है और पूछती है इसके बारे में तो फिर वो बताती है कि इस स्ट्राइक की वजह से जो एथलीट मारे गए थे वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पर्सन थे मेरे लिए। Fang Yu घर पर होती है तो फिर उसके हाथ इंजर्ड हो जाते हैं। फिर वहाँ पर उसका भाई आता है और उससे पूछ रहा होता है कैसे इंजर्ड हुए। Fang Yu बोलती है कि मैं अंकल जे के बारे में सोच रही थी, उन्हें कितना पेन हुआ होगा जब उन्हें डेथ स्ट्राइक लगी होगी। अगले दिन चेंग यानान लुओगान से मिलती है और उससे पूछ रही होती है स्ट्राइक के बारे में। लुओगान बोलता है कि उस इंसिडेंट की वजह वो स्ट्राइक नहीं थी। कभार हमारी आंखें जो चीज़ देखती है वो सच नहीं होती है। मैंने उस मैच की वीडियो क्लिप देखी थी। एथलीट पे वो स्ट्राइक लगी थी, वो काफ़ी एक्सपीरियंस बॉक्सर लग रहा था और मुझे नहीं लगता कि वो उस ब्लो से मारा जाएगा। अगले दिन मेयांग तिन जब सुबह उठता है तो फिर उसके घर पर शाओमी होती है और वो उन सबके लिए ब्रेकफास्ट बना रही होती है। तो फिर Ming Tian बोलता है कि मैं तुम्हारे साथ कुछ चीज़ें क्लैरिफाई करना चाहता हूँ। तो फिर शाओमी उसका मुंह बंद कर देती है और बोलती है कि तुम्हें अपने प्रीलिमिनरी राउंड पर ध्यान देना चाहिए। फिर Ming Tian अपने मैच के लिए जा रहा होता है। वहाँ पर उसके सिबलिंग्स और Fang Yu उसे चीयर करने के लिए आए होते हैं। पहली फाइट स्टार्ट होने जा रही होती है और वो होती है सुन हाओ और जैंग के बीच में। जैंग ने सुन हाओ के खिलाफ लीड ले रखी होती है। थोड़ी देर बाद वहाँ पर एक लड़का आता है और वो उन सबका मैच देख रहा होता है। फिर सुन हाओ उस लड़की से मैच जीत जाता है। लड़का बाहर जाता है और किसी से बात कर रहा होता है और बोल रहा होता है कि इस कंपटीशन में कोई भी अच्छा फाइटर नहीं है। वहाँ पर Fang Yu भी होती है। थोड़ी देर बाद वो लड़का वहाँ से चला जाता है। फिर वहाँ पर Ming Tian आता है। Fang Yu Ming Tian से बोलती है कि तुम सारे मैचेस को ध्यान से देखो, इससे तुम्हें हेल्प मिलेगी। अगला मैच लियोगान और सुनहाओ का होता है। वहाँ पर चेंग यान के डैड भी आए होते हैं लियोगान को सपोर्ट करने के लिए और वहाँ पर सुनहाओ की मॉम भी होती हैं। उन दोनों का मैच स्टार्ट होता है तो फिर Ming Tian उस मैच का पूरा एक्यूरेट एनालिसिस कर देता है। लियोगान सुनहाओ को हरा देता है। थोड़ी देर बाद लियोगान का मैच होता है Ming Tian से। दोनों की फाइट स्टार्ट होती है तो फिर लियोगान ने लीड ले रखी होती है। थोड़ी देर बाद लियोगान फोरफीट कर देता है। Ming Tian पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया, अगर मुझे हारना है तो भी मैं आखिर तक फाइट करूँगा। लियोगान बाहर जाता है और उसके बाद शाओ फैंग जाती है और उससे पूछ रही होती है तुमने ये क्या किया। तो फिर लियोगान उससे बोलता है कि आज के बाद मैं कैप्टन नहीं रहा बॉक्सिंग क्लब का, अब से तुम कैप्टन हो।
चौफेंग बोल रही होती है कि मुझे यकीन नहीं हो रहा तुमने अपना चांस किसी और को दे दिया। थोड़ी देर बाद Ming Tian और यी चैन का मैच होता है, तो फिर दोनों की फाइट स्टार्ट होती है और जो यी चैन होता है वो उसे हरा रहा होता है। फिर यी चैन उसे कुछ बोलने लग जाता है उसके भाई बहनों के बारे में। फिर Ming Tian को गुस्सा आता है पर वो अपने आप को कूल रखता है और वो उसको हरा देता है। चेंग यान के फादर लुकान से मिलते हैं और उससे पूछ रहे होते हैं तुमने ये सब क्यों किया, तो फिर वो एक्सप्लेन करने जा रहा होता है। फिर चेंग यान के फादर कहते हैं कि तुमने ये इसलिए किया है ताकि जो मेरी डॉटर का स्टूडेंट है वो अपना रिवेंज ले सके। उसके फादर खुश हो रहे होते हैं और उससे पूछते हैं क्या तुम डेथ स्ट्राइक सीखना चाहते हो। तभी वहाँ पर शाओफेंग आती है और उन दोनों की बातें सुन लेती है। Fang Yu, Ming Tian, Cheng Yan, Shao Mi principal के पास खड़े होते हैं। तो फिर प्रिंसिपल उनसे बोल रहा होता है कि तुमने मुझसे वादा किया था। Ming Tian कहता है कि मेरा रिजल्ट उतना अच्छा नहीं आया है, अगर आप मुझे विड्रॉ करने के लिए कहेंगे तो फिर मैं मान जाऊंगा। वो तीनों Ming Tian का सपोर्ट कर रही होती हैं। तो फिर Fang Yu बोलती है कि आपको इसके रिजल्ट पे ध्यान नहीं देना चाहिए बल्कि इसके एफर्ट और डिटर्मिनेशन पर ध्यान देना चाहिए। फिर वो प्रिंसिपल सोचने के बाद मान जाता है। तो फिर Ming Tian सबको thank you बोलता है। फिर वो सारे रेस्टोरेंट में जाते हैं और सेलिब्रेट कर रहे होते हैं। फिर वो उसके बाद घर जा रहे होते हैं। तो फिर Fang Yu Ming Tian को घर छोड़ रही होती है और Ming Tian के साथ वहाँ पर शाओमी भी उतर जाती है। शाओमी Ming Tian के घर जाती है और वहाँ पर वो उन सबके लिए खाना बनाती है। जब वो वापस जा रही होती है तो फिर Ming Tian उसे छोड़ने के लिए जाता है। शाओमी Ming Tian से पूछती है क्या तुम कुछ कहना चाहते हो। Ming Tian कहता है कि मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ अब तक जो भी तुमने मेरी हेल्प करी है, जो भी चीज़ें तुमने मेरे लिए करी हैं वो मनी में मेज़र नहीं करी जा सकती। Ming Tian बोलता है शाओमी तुम बहुत ही अच्छी लड़की हो और मैं तुम्हारी फीलिंग्स को समझता हूँ। शाओमी कहती है कि अगर ये मुश्किल है तो फिर तुम मुझसे मत कहो। फिर शाओमी वहाँ से जा रही होती है। तो फिर Ming Tian उससे कह देता है कि मैं किसी और को पसंद करता हूँ। शाओमी थोड़ी उदास हो जाती है और वो बोलती है कि अगर तुम किसी और को पसंद करते हो बट तुम मुझे नहीं रोक सकते हो अपने आप को पसंद करने से। फिर शाओमी वहाँ से चली जाती है और वो रो रही होती है। चेंग यानान लुओ गान को बुलाती है मिलने के लिए। तो फिर वो दोनों बातें कर रहे होते हैं। फिर वहाँ से चेंग यान जा रही होती है। तो फिर लुओ गान उससे एप्पल मांगता है। जब वो उसे एप्पल देती है फिर वो चेंग यानान से बोलता है you are the apple of my eye. फिर चेंग यानान बोलती है कि मुझे कुछ भी समझ नहीं आया और वहाँ से चली जाती है। चेंग यानान Fang Yu के घर पर होती है और वो प्रैक्टिस कर रही होती है। तो फिर वो बोल रही होती है सारी गलती लुओ गान की है। Fang Yu बोलती है क्या उसने अपनी फीलिंग कन्फेस कर दी तुमको। चेंग यानान पूछती है कि तुम्हें कैसे पता, तो फिर वो बताती है। Fang Yu सो रही होती है और चेंग यानान सो नहीं पा रही होती। तो फिर वो उठती है उससे पूछती है क्या हुआ, तो फिर वो बताती है कि मुझसे लियो गान ने कहा है you are the apple of my eye और इसका मतलब मुझे समझ नहीं आ रहा। Fang Yu बताती है कि वो कहना चाहता है कि वो तुम्हारी परवाह करता है। अगले दिन लियो गान जीइंग यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल के रूम में होता है। तो फिर उस पर गुस्सा कर रहे होते हैं। फिर बोलते हैं कि तुम्हें पनिशमेंट के तौर पर साफ सफाई करनी होगी अगले सेमेस्टर तक। फिर लियो गान साफ सफाई करना शुरू कर देता है। Ming Tian और सुन हाओ को सामान ले जा रहे होते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर शाओमी आती है और वो बोलती है Ming Tian से कि मैं तुम्हारे लिए लंच बनाकर लाई हूँ। सुन हाओ शाओमी की तरफ देख रहा होता है और उसे याद आ रहा होता है कि शाम को शाओमी उसके साथ होती है और वो रो रही होती है। वहाँ बोल रहा होता है कि शाओमी ने बहुत जल्दी रिकवर किया। फिर वहाँ पर चेंग यान आती है और वो शाओमी को बताती है कि हम दोनों के मार्क्स इंग्लिश में अच्छे नहीं आए हैं और हमें दोबारा उसका पेपर देना होगा।
चैंग यान बताती है कि हमारे पास तीन दिन है एग्ज़ाम की तैयारी करने के लिए। तो फिर वहाँ पर Ming Tian होता है और उन दोनों से बोलता है कि मैं तुम्हारी हेल्प कर दूंगा। फिर वो दोनों खुश हो जाती हैं। थोड़ी देर बाद चैंग यान Fang Yu को यह बात बताती है कि Ming Tian हमें पढ़ाने वाला है। तो फिर वो बोल रही होती है कि मैं ध्यान रखूँगी शाओमी Ming Tian के करीब ना जाए। Fang Yu अपने घर पर होती है और वो होमवर्क कर रही होती है। तो फिर उसे मैथ का एग्ज़ाम दिया जाता है सॉल्व करने के लिए। Ming Tian उन सबको पढ़ा रहा होता है। तो फिर Fang Yu अपनी क्लास में होती है और वहाँ पर उनके टीचर उनके एग्ज़ाम पेपर्स दे रहा होता है। Fang Yu बहुत ज़्यादा खुश हो रही होती है और वो इमेजिन कर रही होती है कि उसके मैथ में बहुत ही कम मार्क्स आए हैं और वो Ming Tian के पास जाती है ताकि वो उसे पढ़ा दे। फिर टीचर Fang Yu को बुलाते हैं और उसे बताते हैं कि तुम्हारे एग्ज़ाम में हंड्रेड मार्क्स आए हैं। फिर Fang Yu बाहर जाती है और वो उसी क्लास के बाहर खड़ी होती है जहाँ पर Ming Tian उन सबको पढ़ा रहा होता है। Fang Yu अपने घर पर जाती है और अपने भाई से पूछ रही होती है, क्या तुमने ये सारे सम सॉल्व किए हैं मेरे लिए? फिर उसका भाई बोलता है कि मैंने पेपर डेस्क पे देखा था और तुम्हारे सारे सवालों के जवाब गलत थे, इस वजह से मैंने उन्हें सही कर दिया। Fang Yu बोलती है, क्या तुम पागल हो गए हो? और उस पर गुस्सा करने लग जाती है। फिर वो सारे अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे होते हैं। तो फिर Ming Tian अपने कार स्टेशन में होता है, वहाँ पर Fang Yu आती है और वो उसकी हेल्प कर रही होती है। शाओमी, चेंग यान और सुन हाओ चेंग यान के फादर के क्लब में होते हैं। थोड़ी देर बाद वहाँ पर Fang Yu और Ming Tian आते हैं। तो फिर शाओमी बोल रही होती है कि Ming Tian के साथ Fang Yu क्यों है।